Hello everyone, welcome back to knowledge IQ science. RRB group D यानी कि लेवल वन की एग्ज़ाम की डेट आ गई है और ये एग्ज़ाम तेईस फरवरी से स्टार्ट हो जाएगा। जैसे कि आपको पता है अभी आरआरबी एनटीपीसी की एग्ज़ाम डेट और सीबीटी वन का एग्ज़ाम का रिजल्ट कब आएगा उसकी डेट आई थी। सीबीटी वन के एग्ज़ाम का रिजल्ट डेट पंद्रह जनवरी को आएगी और जो उसका एग्ज़ाम है सीबीटी टू का वो चौदह फरवरी से अट्ठारह फरवरी के बीच में आएगा। उसके बाद तेईस फरवरी से RRC level one यानी कि आरआरबी ग्रुप डी का एग्ज़ाम तेईस फरवरी से स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं इसके नोटिस में क्या क्या आया है। मेनली इसके नोटिस में वही लिखा है, एग्ज़ाम तेईस फरवरी से स्टार्ट होगा। ये टेंटेटिव डेट है, अगर कोविड की कंडीशन अगर नहीं बेकार होती है, ऐसे चलती रही तो वो तेईस फरवरी से स्टार्ट कर देंगे एग्ज़ाम। इसके बाद जो एग्ज़ाम सिटी है, एग्ज़ाम सिटी आपका दस दिन पहले आ जाएगा कि कौन से एग्ज़ाम मतलब कौन से सिटी में आपका एग्ज़ाम है, और आपका एडमिट कार्ड चार दिन पहले आ जाएगा। मेनली यही नोटिस में है। चलिए एक बार देख लेते हैं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप इसे Subscribe कर सकते हैं और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं। Thank you.
यहाँ पर आप देख सकते हैं government of India ministry of railway railway recruitment board यहाँ पर लिखा है और ये आरआरसी आरआरसी गाइस आप यहाँ यहाँ पर आप देख सकते हैं government of India ministry of railway railway recruitment board की तरफ से ये नोटिस आया है C N R R C one oblique two thousand ninety one और ये लेवल वन पोस्ट के लिए है, यानी कि जो हमारा R R B group D का है। और इसमें जो रिक्रूटमेंट है वो लेवल वन ऑफ ये सिक्स पी सी बी मैट्रिक है जो इसका एग्ज़ाम है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें डेट लिखा है। सेकंड नंबर पर देखें आप, the C B T as per details provide in C E N R R C zero one two thousand ninety one will commence tentative from twenty third February two thousand twenty two, यानी कि बाईस फरवरी तेईस फरवरी दो हज़ार बाईस से ये स्टार्ट होगा। और इसमें बहुत सारे फेज़ होंगे, यानी कि मल्टीपल फेज़ होंगे, किसी का फेज़ वन में होगा, किसी के टू में, ऐसे ही चलेंगे। जैसा कि आपको पता है बहुत सारे स्टूडेंट ने इस फॉर्म को फिल किया है तो ये फेजेस वाइज चलेंगे। और उसके बाद पॉइंट नंबर थर्ड में देखेंगे लिखा है the link of viewing exam city and date and downloading of travelling authority S C S T candidate will be made available on all R R B website in due course ten days prior to start of exam, यानी कि एग्ज़ाम से दस दिन पहले ही एग्ज़ाम सिटी और डेट आ जाएगी आपकी। उसके बाद जो ई कॉल लेटर होगा यानी कि एडमिट कार्ड, वो एग्ज़ाम के चार दिन पहले आएगा, ठीक है, यही लिखा है। और जो चार लाख पिचासी हज़ार छः सौ सात कैंडिडेट जिसका फॉर्म रिजेक्ट हो गया था फोटोग्राफ और सिग्नेचर के रिगार्डिंग, उस जो वो दोबारा अपने फोटोग्राफ और सिग्नेचर को अपलोड कर सकते हैं बारह दिसंबर पंद्रह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस से छब्बीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस से।
ठीक है, बस इसके बाद ये सिक्स सेवन में वही लिखा है, बी अवेयर ऑफ फ्रॉड, मतलब किसी के बहकावे में ना आकर पैसे दें, और जो भी इसमें ऑफिशियल नोटिस आएगा वो आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट पे चेक करें। और आप इस नोटिस को खुद भी पढ़ सकते हैं आरआरबी चंडीगढ़ की वेबसाइट पे जाकर। मैं इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आरआरबी चंडीगढ़ का, वहाँ पर जाकर आप पढ़ सकते हैं। Thank you.